असलाम अलेकम एवरीवन कैसे हैं आप अमीद करती हूं अपनी घर में अपनी फैमिली में ठीक होंगे जैसा के यह मेरी आप जो जमपर है उसकी वीडियो देख चुके हैं उसी के साथ की मैंने मैचिंग यह टोपी बनाई है यह देखें विद एयर फ्लिप यह एयर कवरिंग के लिए साथ साथ इसके बनाए हैं को कि यह कुछ डिजाइनिंग ऐसी थी तो इसके साथ यह अच्छा लगना था यह और साथ में इसमें मैंने उपर बिग पॉम पॉम लगाया है और यहां में दो छोटे छोटे पॉम पॉम जब आप इसको टाइक करोगे तो यह ऐसे दो छोटे पॉम पॉम हो गया है यह थोड़ा सा इसकी कटिंग अभी मुझे लगता है यहां से थोड़ी सी शेप होने वाली है थोड़ी सी मैंने इसको और शेप बनाया क्योंकि जब करते हैं थोड़ी दर बाद सम्टम धागे लूज हो जाते हैं तो फिर बाद में भी इसकी इस बना सकते हो यह हुआ है यहां से यह चार से पांच साल के बच्चे के लिए बिल्कुल ठीक होगी बालके फोरे से बड़े बच्चे या उसे चोटे बच्चे दोने प्यान सकते हैं तो कि इसको टाइद करने की वजह से यह इजी पहनी जाएगी यह इसको बनते हुए मैंने डिटेल से वीडियो बनाई है जो किसके बाद मैं अपलोड करूंगी बहुत सारे लोग मैं देखती हूं कि मेरे चैनल को देखते हैं वाच करते हैं लेकिन वह सब्सक्राइब नहीं करते तो आज मैं उनके यह कहूंगी प्लीज आप सबस्क्राइब क कर दें और शेयर करें तो चले हम यह टोपी बिनाना सीख दें यह देखिए टोपी को मैंने इतना बना लिया है यह उसी तरह जैसे वही कलर कंबिनेशन जो कि मैंने यहां तक लगाए हैं यह मैंने इसको 106 स्टिचिज डाले हैं मैंने यह यह 106 स्टिचिज मैंने डालने के बाद इसकी 12 I think 13 स्लाइब यह मैंने सीधी उल्टी डालने के बाद यह मैंने डिजाइन शुरू किया एक सो यहां आप क्या सकते हो कि यह बॉर्डर जो है यहां से वन एड़ हाफ इंच का यह सीधा उल्टा बनाया है मैंने और अगर मैं यहां से आपको इसकी 106 की यहां से मैं इसकी पूरी देखती हूँ यह यह तक्रीबन 18 इंच के पास पास जा रही है जो के एक चार से पांच साल के बचे का हेड जो है वो 20 तक होना चाहिए 20 21 या 9 इसके दिरम्यान तो इसमें फ्लेक्सिबिल्टी होती है वो कवर हो जाती है वरना फिर बहुत खुली बन जाती है ठीक है करने के बाद मैंने यह अगर आप यह तो बॉडर पार्ट ले लो ना यहाँ यहां से यहां तक मैंने 7 इंच 7 इंच तक बना लिया हुआ यह इसने इद्ड़ को यह वाले पोर्शन ने ऐसे यहां यहां जब मैं ऐसे सी हूंगी ऐसे ऐसे टर्न हो जाना ठीक अब उसके लिए यह कि मैंने शांपल क के लिए आपको समझाने के लिए यह मैंने बारा स्टिच डाल के उसकी चार-पांच लाइया यह डाल दिए है लेकिन आपने वन एड हाफ इंच तक यानि कि आप देख ले यहां से अगर आप यह इसकी फर्स स्लाइस से शुरू होने के बाद एक दो तीन चार पांच छे बूल है और सलाई सलाई यह जो मैं 4 mm यूज करती हूँ यह वाली मैं सलाई जो यूज कर रही हूँ यह देखें इदर इसका पूरा चार्ट लिखा हुआ है यह 4 mm में बिलकुल ठीक आ रही है 4 mm UK size 8 है यह देखें size 8 size 8 की यह सलाई है और अभी है अभी तो मैं इसको एक साइट पे रखते हैं आपको इसका design बनाना सिखाती हूँ अगर तो आप लोग ने इसका jumper बनाया है तो design आता ही होगा लेकिन वो मेरी बेहने जो सरफ यह टुपी ही बनाना चाहती है उनके लिए अभी मैंने इसकी आप 13 स्लाईयां डालने के बाद नहीं अगर आपने ऐसा डालनी तो आप इसका border भी बना सकते हो यह करने के बाद अब हमने यह करना यह दो पर दो stitches पर design पड़ता है इन दो stitches के middle से इन दो stitches के middle से मैंने इसको निकाला करने के बाद बनाया इसको leave नहीं किया क्योंकि एक stitch बन गया फिर अगले leave नहीं करने के बाद अगले को कठा लेके पीछे से ऐसे मैंने बना लिया तो ये दो स्टिच हो गये ठीक civil के मीडल से मैंने लिया अ मैं लीव नहीं किया फिर इन दुनों को कठे बना लिया इसे इदर मीडल से बनाने के बाद मैंने लीव नहीं किया इन दोनों को ऐसे बना लिया सारे स्टिच पूरी रो इसी तरह डलनी है इन दो स्टिच्च के ये मिडल से लिया ऐसे बना लिया और चोटी स्लाइयों कि यह जाता है यह लिया और इन तोनों को ऐसी बना लिया और एंड वाला मैंने वैसे ही बना लिया अब दुस्री जो है पैटन की ये 1st स्लाई थी दूसरी स्लाई में हमने ये करना है ये साइड वाला तो मैंे ऐसे ही उठा लूँगी अब ये दोिध दो है ना पहले निकाला और वापस इन दोनों में बना लिया ठीक दो को कठे लिया और इसको वापस बना लिया इन दो में से मैंने कठे को बनाया लीव नहीं किया ऐसे ही फिर दोनों को बना लिया यह मेरी दूसी चलाइब पूरी इसी तरह पैटन की होगी और वान टाइम हमारा पैटन बन जाएगा यह दो सलाइओं पर ही बनता है ये ये एड ये एक दफा मेरा पैटन ऐसे बन गया अब इनके बाद दो सलाइआं मैं वैसे ही एक सीधी और एक उल्टी डालूँगी गैप देने के लिए one पूरी मैं ऐसे सीधी बना लूँगी और अब मैं एक दफ़ा दूसरी स्लाइस सारी उल्टी बना लूँगी जी यह देखें बन दी और यह देखें डिजाइन भी प्रामिनिट हो गया अब फिर हमने इसी डिजाइन को दोबारा रपीट करना है कैसे एस इन और थार बहुतकि यज़िंद में से ऐसे हमने स्टिच बनाखे इसको लीब निकर्णना इन दोनों को फिर अकठे लेकर बना लिना इस फर्स्ट में से ऐसे मैंने स्टिच बनाया यौन से और यह यौन को छोड़ा नहीं उसको स्टिच को छोड़ा नहीं और दुबारा एक और बना लिया जब भी आपको लगे आप कन्फ्यूज हो रहे हो तो आप स्लाइया लेके जैसे जैसे मैं करती हूं वैसे किया करें तो आप पे वो कन्फ्यूजन दूर हो जाएगी यह सारी स्लाइय इसी तरह डालनी है अब अगली स्लाइय हमने इन दो को ऐसे कठे करन बनाना है और पीछे से बना लेना है दो कठे बनाने हैं पीछे से बना लेना कठे बनाने हैं पीछे से बना लेना यह बस इसी तरह यह डिजाइन ने रपीट होते जाना है जी अब यह देखें अब फिर मैं दो स्लाइया एक सीधी और एक उल्टी डालती हूं यह देखें मैंने एक सीधी और एक उल्टी बना लिया दो दोवर डिजाइन पैट हो गया repeat इसी तरह यहां पर मैंने three time three time repeat किया अब एक दफा फिर design ड़लेगा three time three time design बिनाने के बाद दो सलाइएn एक सीधिय और एक उल्टी gap देने की बजाए मैंने six स्लाइओं का gap दे दिया फिर उसी तरह एक दफाइओ दो स्लाइओं पर डिजाइन पड़ा उसके बाद फिर सिक्स को मैंने सिक्स का ये गैब दे दिया ओके देने के बाद फिर मैंने पिंक धागा यूज कर लिया और उसी पिंक धागा यूज करके डिजाइन के साथ शुरू कर लिया अभी ये जैसे मैंने दो स्लाइओं डाली है तो तो मैं चार स्लाइब और डालने के बाद पिर bacter को यूज आ प्रेदा पर बना लिया था फिर जब 6 स्राइब डली थी तो मैंने color change किया ठीक, अब मैं आपको यहां पे, क्योंके समझा रही हूं, तो मैंने इसी यहीं से color change कर लेती हूं, color का करने के बाए पहला तो आप stitchy सी धागे से वैसे ही बना ले ताकि उसमेरा अंगाजे, ऐसे बनाने के बाद, इसको मैंने ख वापस बना लिया, इन दो को बनाया, इन दो को वापस बना लिया, इसी तरह मैं यह पूरा complete करके, उल्टी स्लाई भी, जैसे मैंने रॉंक स्लाई डाली है, वो बनाती हूं, इस तरह यह color change हो गया, और design भी बन गया, इसी तरह मैंने यहां पे color change किया, design बनाया, उसके अला धागा यूज का लिया, यह almond color का, फिट six line या, फिर यह मैंने एक दफ़ा दो स्लाईयों में design डालने के बाद भी चार स्लाईया डालनी है, ठीक है न, और मेरी require length जितनी मुझे चाहिए थी seven inch के करीब, वो पूरी हो गई, तो कि मैं अगर यहां से लेती हूं, यहां त बस यहां से start करते हैं, मैं दो stitches तो वैसे उठा लिया है, फिर दो का मैं एक कर लूँगी, फिर चार, एक, दो, तीन, चार के साब से देखते हैं क्या पड़ता है, यह दो को एक कर लूँगी, फिर चार, वान, टू, थ्री, फोर टाइम मैंने बनाने के बाद दो को कठा बन दालूँगी, इसी तरह मैं दो, एक, एक कम करती चली जाओंगी, एक, दो, तीन, चार के बाद, दो, तीन, चार एंड पर रह गए, अब उल्टी स्लाइब मैं सारी ऐसे ही डालूँगी, उल्टा-उल्टा, इसमें कोई भी कटिंग नहीं होनी, ओके, यह देखे, मैंने और से देखना है, वो ऐसे, कि यह पहला तो मैंने स्टिच ऐसे ही उठा लिया, ठीक, अब हमने एक कम भी करना है, और डिजाइन भी बनाना है, दोनों साथ लेके चलने हैं, पहले मैं करती थी, कि डिजाइन में यहाँ एक से, मैं ऐसे निकार्ट बनाती थी स्टिच, नहीं अब मैं दो को लेके स्टिच बनाऊंगी, ठीक, बन गया, फिर अगले तीन मैं कठे बना लोगी, इस तरह मेरा एक स्टिच डिजाइन के अंदर ही कम हो जाएगा, यह दो रह जाएंगे, ठीक, एक यहाँ स्टिच कम हो गया, अब अगला एक डिजाइन मैं नहीं वैसे ही ब बनाया और 2 को कठा बनाया कि अब फिर मैंसे करूं ही दो में से मैं स्छिच को लोगी और इन तीनों को कठे बना दूंगी को है EVERY सा यहां फिर स्टिच कम फो जया अब यह वालम मैं स्टिच ऐसे ही बनाँगी अगले फिर दो को करूँगी फिर ऐसे अगला एक में इसी तरह एक दफा एक में एक दफा दो के साथ करते करते मैं ये पूरी रो कम्प्लीट कर लोगे ऐसे दो स्टिच बना लिए और अगला वैसे ही और एंड पर ये दो स्टिच रहे हम इन दो का एक कर लेते हैं क्योंकि इस तरह यहां कम हो देगा ठीक अब रॉंक्स लाइए उसी तरह डिजाइन के हसाब से जैसे मैंने आपको सब्सक्राइए उसी तरह डालनी है ये तो वैसे ही हो गया अब ऐसे दो में से ऐसे किया है अब डी टू के बाद और अब यह देखें बस आप ऐसे ही पूरी रोग कंप्लीट करते चले जाएंगे यह सारा आप इसी तरह बना लेंगे यह मैंने पूरी स्लाई डाल दी है अब अगली स्लाई हम यह करेंगे कि यह दो जो है ना इन दो का एक कर लेते हैं ठीक फिर एक दो मैं वैसे ही बना लेती हूं फिर दो का एक कर लेते हैं फिर वान टू मैं वैसे ही बना लूँगी फिर इन टू का मैं बना लेती हूं ठीक इस तरह आप यह पूरी स्लाई कंप्लीट करके उल्टी स्लाई पे हमने कुछ नहीं करना वैसे ही उल्टी डालनी ह एक दफा ये मैं दो वैसे ही बना लेती हूं ये डिजाइन जो एक दफा दो को कठा बना लूँगी ये देखे सर्चुनट में भी आ गया और डिजाइन भी फील हो रहा है वैसे ही है ये मैंने पूरी स्लाइड डाल ली है ठीक है अब हम करेंगे इसको मैंने लिया दो को एक बनाया फिर मैंने एक दो को एक बनाया फिर मैंने एक फिर मैंने टू का एक बनाया फिर एक इसी तरह दो को एक फिर एक ये पूरी स्लाइड कंप्लीट करके मैं उल्टी स्लाइड डाल लूँगी ठीक है ऐसे करने के बाद रॉंक स्लाइड मैं वैसे ही उल्टी डाल यह अगली हमने एक्व टू ना चले जाना है यह मैं इन दो को इसी को फिरो हम रहने देते हैं इसको हम वैसे फालेती है इतों इसी को में कि को यह आ और यह हमारी सारी कटिंग हो ज्याजेगी six प्रोपकी ये ये एंड है और एंड वाला भी वैसे ही बना लेते हैं ठीक ये हमारी कंप्लीट होगी टोपी सारी अब मैं इस धागे को यहां से काटके इन सारों को अपस ऐसे परो लूँगी लिए इसको अंदर यह से दागा डाला ठीक और इससाइड से मैं इससे परोणा शुरू कर दूंगे दागा डालके मैं इसससे परोणा वैसे मुझे ऐसे नकाल के ज्यादा इजी लगता। असे असानी दूल नहीं सी पकड़ो और यह एक एक करके कि उसको अठाते जाओ सारे हाथ में आए हूँ यह देखेगी मैंने इसको प्रो दिया और यह हमारी टोपी की उपर से ऐसे शेप आ जाएगी आप इसको हम आपस में ऐसे सी लेते हैं इसको यहां से एक दफ़ा मैं पका करूँगी और एक एक करके मैं ऐसे इसको सी लोगी अब भी मैं सरफ यहां तक क्रीम तक सी होंगी ठीके यहां क्रीम तक ही इसको यह जो अलमन्ड कलर है उस तक ही सी होंगी यह करके यह देखें मैंने यहां तक इसी कलर से लिया फिर आगे से मैंने पिंक कलर से लिया कोशिए करें कि डिजाइन के साथ ही डिजाइन हो और अब यह जो तीसरे वाला है मैंने इसको इस कलर के साथ ऐसे सलाई करते करते पूर्या सी लूँगी ऐसी एक इधर से एक फिर यहां ऐसे डिजाइन को कोशिश करें वो एक वक्त में ही एक दूसे के बराबर आए यह ठीक है इस तरह मैं यहां तक सी लिती हूँ इसको यह देखेंगे मैंने एंड तक सीधी है ठीक है मैं अब हम यहां से इसको टर्न करके सीएंगे ऐसी यहां यह धागा जो मैंने जब स्टिच डाले थे या क्या फंदे डाले थे तो उसमें से मैंने थोड़ा सा कोशिश की थी थोड़ा सा बिग मेरा छुट दे था कि मैं उसी से स्लाई कर लूँ अ n什麼 यहां टाइम स्टार्ट ही यहां ऒंट लूट न तर्ट जैसे यह 2 की स्टार्ट था यह यह स्टार्ट है यह LIVE इधर से हमने पकड़के इसको शञा शुरू कर देना उससे पहले आप ऐसा करें कि इनको पिन जूर लगा लें पिन से ताके वो सीधा आए आपके ऐसे मैंने पिन लगाई है और यहां से पकड़ के ऐसे इतना इदर को आएगा कि इदर से ये मेरे पास नीडल में धागा जो मैंने कहा था ना कि स्टिच डालते हुए मैंने थोड़ा सा एक्स् तो यह दिखो यह डिजाईन और इससे धोड़ा सुखे और कि थोड़ा खूब यह यह uh एसे पकड़े ऐसे सीलित धबड़ी इस ध़ीव ओक्रों स्टेश के अंदर अंदर पिन लगा लें फिल अगय मूव करदें ऐसे डिजाइन आएगा और यहां फिर मैं पर यहां ऐसे मूव करके आगे करके लगा लूँगी बिन की मदसे और फिर ऐसे सीना शुरू करदूंगी हल्क कहल के बहुत ऐसे ठीक है फोड़ी कैप के बाद आप इस तरह इसको सीते चले जाए और यह इधर से ऐसे हो जाएगा जी मैंने इसको यह देखे सारा सी के यह काट लिया है और यह ऐसे मेरी टोपी बन गई जी यह देखे मैंने सारी सब की स्लाइ कर दी है और यह भी देखे यह तिक नब इसको मैंने इसके एक इसकी एर कवरिंग की है इसको आप एर फ्लैप भी बोल सकते हैं एर फ्लैप बनाया है दूसरा मैं आपके साथ बनाऊंगी क्योंकि इसका कुछ पैटर्न ऐसा था तीन कलर में तो यह अच्छा लगेगा और इससे बच्चों के कान भी कवर रहते हैं बहुत सर्दी में ठीक है इसमें यह होता है कि कान थोड़ा सा फेस के बैक को लगे होते हैं तो उसमें यह कि मैंने यह बिर्कुल सलाई के यह दोनों कान के लिए भी यह 25 स्टिच मैंने मार किये होएं और यह जो फ्रंट फेस है वो मेरा 36 का है इसका यह 106 टोटल थे फ्रंट फेस मेरा 36 का है प्लस फिर मेरे 25 और प्लस 10 एक यह वन यह और फिर इदर दूसरा यह 25 का प्लस 10 और यहां सलाई हुई है अगर आप इसको टोटल क 50 60 70 70 of 36 106 ओके यह इस तरह इसको मैंने डिस्ट्रिब्यूट किया है यह अब हमने यह देखो यहां से मैं फिर यह करूँगी कि इदर से स्टिच उठाना शुरू कर और इसकी स्लाई से यहां से स्टिच उठाना बिलकुल एंड पे यह यह मेरा इस मार्क के बाद यह मेरा प से बिलकुल एंड से स्टी चुठाना शुरू कर दूंगी एक वान फिर उसके नेक्स्ट तू यह उसके नेक्स्ट थ्री 3, 4, 5, 6, 7, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 और यह एंड 25 यह बेलकुल देखें 25 स्टीच उठाएगे हैं ओके यह देखें यह मैंने 25 इसके पूरे स्टीच उठा लिए अब मैं करूंगी कि भी 3 स्ञाईया तो वैसे ही डालकी यह यह तों यह यह वैसे इसके दो-दो चम हैं यह देखें बॉर्डर बनाया हो है यह थोड़ा सा बॉर्डर है दो स्टीच का सीधा सीधा दोनों साइडों पर बाकी साधा सीधी और उल्टी है यहां पर मैं दो तो सीधे बनाऊंगी किया से दो में सीधे और बाकी में सारा उल्टी ये सारी उल्टी स्लाई बनाते बनाते एंड पे भी दो सीधे बना लोगी ये मैंने एंड पे दो फिर बॉर्डर के लिए सीधे बना लेने हैं ये हो गया अब फिर नेक्स स्लाई फिर में सारी सीधी सीधी बनाऊंगी और फिर उल्टी बनाऊंगी जानिकिती तीन स्लाइं या मुझे इसी तरह डालनी है उसके बाद मुझे इसकी लिए कटिंग शुरू कर देनी है कि यह देखे मैंने स्की तीन स्लाइं डालनी है अब हमने दोंनों तरफ से एक-एक हर सीधी स्लाइ पर पिज़ को कम करना है यह मैं यह द यह ना इसको एक मैंने ऐसे सीधा किया और पीछे से इन दोनों को एक बंद कर दिया ठीक और फिर दो मेरे ऐसे हो गए सीधे अब उसी तरह उल्टी स्लाइप पड़ेगी फिर सीधी प्याओंगी फिर कम कर दोंगी इस तरह एवरी सीधी पे स्लाइप आते आते मैं एंड तक पहुन जाओंगी थिक इन दोनों तरफ से कम करते करते यहां तक का गई हूं और यह दो दो स्लाइप बाडर बना है दो थोंदो स्चिचिस का ठीक यह ठीक है अब मेरे पास यह देखें दो इस बार्डर के सीधे हैं दो द्रम्यान में मेरे पास तीन बच्गे हैं अब मैं करते हैं तीन को एक बना लेती हूं इस तरह मैं इन तीन को इसको तीनों को इस लाई में डाला मिडल का मैंने पिक किया करने के बाद इनको तीनों को मैं इनको वापस करने के बाद इस तरह मैंने तीन का एक कर लिया ऐसे और फिर वान एंड टू बना लिए ठी अब इन फाइब को मैं इस तरह बनाते चली जाती हूं यह इसकी स्ट्रैप जो बनानी है वह कैसे है यह स्लाइब में दो सीधे होंगे वान एंड टू सीधे यह एक उल्टा फिर वान एंड टू सीधे इदर से सारी सीधी यह स्लाइब सारी सीधी यह सारी ऐसे सीधी बनेगे इस साइध से दो सीधे एक उल्टा फिर यह सीधा इधर से इसे ही उठा के पूरे सीधे इसी तरह यह मैंने स्ट्रक बनाते चले जाना है ताकि टाइअ करने में असानी हो इतनी बना ली है अब ये फाइव स्टिचिज है अब यहां भी ऐसा थाप मैंने यह किया कि इन दो स्टिचेश को एक बना लिया उसको आगे बंद करना ना ऐसे थोड़ा सा किसी तरह भी कर ले ये कोई फास इसमें हाट और फास रूल ली है ये मैंने सीधा रहने दिया और इन दो को भी बंद कर लिया अब ये सारे इस साइड से एक सीधा एक उल्टा और ये सीधा बना अब इन तीनों को मैंने कठा बना लिया और ये मेरा बंद हो गया अब तीनों का मैंने एक कर लिया इसे तीन का मैंने एक बना के और यहां से मैं इसको कट करतूंगी और ये मेरे इसकी दोनों इसकी ये आप को क्वेस्टिंग सी ये ये जो मेरे है फ्लैप उसकी ये बन गई ये एक वलों की दोनों और ये कितनी है टोटल यहां से अगर मैं देखती हूं यहां से यहां से मैंने ये स्टिच उठाए थे तो ये दस इंच बना है और यहां से आप देख लो तो इस तो हो गई टोपी अब यह सारे मार्क मैं उतार लूँगी और उसके बाद आता है पॉम पॉम इसका पॉम प एच्छ लगते हैं पॉंपं के लिए मुझेद करना hanno जाता है और यह हमझे छोटे पंपमद लगाने है उसके लिए मैंने ऑ tääि तीन इंच का का ड्रल देके उसी तरह शेप में काट लिया है तो यह आप एक दफा आपके पास कोई अच्छा सा काट बढ़ो उसको काट के रख ले मुख्तिलिफ उसमें साइज में तो जो साइज आपने यूज करना है तो वह आप फिर यूज कर लिया करें अब इसमें सिंपल यह मैंने बड़ा पॉम-पॉम यह यहां इसी सेम कलर का लगाना है तो मैं इस तरह इसको रोल करना शुरू कर दूंगी यह मैं टूफिफ्टी तक तो करती हूँ फिर देखती है कि इसका और नीड है के नहीं बस इम पर यह वान टू त्री फोर जब यहां आए काउंट कर लो फाइव सिक्स सेवन इसी तरह आ इसको रोल करने के बाद इसको मैंने ऐसे कट कर लिया कि कट करने के बाद आम में एक धागा लूंगी उसको टू यह थ्री टाइम कर लेंगे ताके थोड़ा से स्ट्रॉंग सा हो थोड़ा सा छोटा है मैं वान ऐसे टू थ्री फोर टाइम कर लेती हूं ताके थोड़ा सा स्ट्रॉंग हो करने के बाद इसको मैंने ऐसे इस दर से इस दर से पकड़ के इसका बनाने का मक्त तो यह था एक तो टाइअच्छा हो जाता है और उपर इसको अच्छा सा टाइब कर लो तू थ्री टाइम टाइट ली कि यह फोर टाइम मैंने करने के बाद धागा ऐसे एक दफा में धागे को इधर ले आऊंगी और जितना टाइट ली आप इसको कर सकते हैं आप कर लो यह 200 टाइम मैंने इसको इसके इद्गिद्ध रूल किया है अब मैं इसको डबल नॉट करके एक दफार फिर मैं इद्ध लाँगी करने के बाद इसको फिर काफी स्ट्रॉंग हो गया यह है अब इसको ऐसे काटना है काटना भी असान हो जाता है इसको ऐसे करो और ऐसे काटनों किसी बड़ी सीजर सेगे स्ट्रॉंग इसी जरा इस साइट से यह यह ढ़िए जो रगया लाँ पुरा से अगए यह जे अब मैं इसे काटना है मुझे इसको यह देखें यह काफी बिग साइज पॉम पॉम बाद गया है अब मुझे इसको शेप देनी है इसको ऐसे अच्छा सा पकड़के इसको यहां से कट कर दूँगे अब झाई।ब मुझे इसको झाई पॉम मले क्टीछ यहां सिए कि नहीं है कि अच्छ प्रिटी कि अब हम रबिश को इदर करते हैं और यहां इसके में हम इन सारों को मैं इसमें से कोशिश करती उसमें से निकल जाए सारे मैं क्रोशिया नीडल ले लेती हूँ वैसे भी आ जाएंगे इसमें होल में से एक तफ़ा बाद में भी हम इसकी कटिंग कर सकते हैं यह देखें काफी बिक साइज मैंने पॉम पॉम लगा आया है इसकी बाद में भी हलकी हलकी कटिंग हो सकती है इसकी थोड़ी थोड़ी जो रहे हैं अब यह अंदर जो है ना हमने यहां मैं सुई को लोंगी इस आफाक को ऐसे करके ना इनके साथ भी गाई मेरे पाई यह नीडल है इस नीडल में एक एक करके हम इसको सारा अच्छी तरह से डाल के दागे को इसको कट करके इसने असानी के चला जाना है ऐसे द्धागे में यह किया करने के बाद मैं इदर से ऐसे इसको पकड़के और यह जो हाफ है ना यह हाफ इसके साथ ऐसे नॉट कर देती हूँ थोड़ा से टाइट हो गया ठीक और इस तरह यह होगे इनके साथ मैंने किया इसको तो मैं यहाँ से कट अब इसी तरह मैं यह वाले साइट लूँगी इनको करने के बाद इनको भी टाइट कर देती हूँ किसी तरह भी आपको जो आपका भी है इसको टाइट करने का मैं मतलब यह कि इसके साथ जुड़ जाए और मैं फिर इसमें ऐसे परो लोंगी इसके अंदर परोने के बाद यह इनको फिर ऐसे टाइट ली दो और यह तीम करने के बाद इसको मैं ऐसे यहां से ऐसे कट कर देती हूं यह तर बीन में जाएगा और यह देखें यह ऐसे पॉम पॉम ती और यह कितना प्रीटी लग रहा है पॉम पॉम के साथ कुछ की अभी कुहीं कहीं रहता है कटिंग करने वाला कि यह भी थोड़े से रहते हैं इनको आई यह थोड़े सी स्वीट दे लेते हैं अब हम इसी तरह दो छोटे छोटे इस कलब के पंपं यहां लगा लेते हैं उसके लिए मैंने पहले तो फूर इंच लिया था यह मैंने त्री इंच लिया है मेरे परिफल में थ्री से भी छोटा होना चाहिए यह तो छोट छोटे लेनी है मेरे पास यह कार्ट बोर्ड है मैं ऐसा करती हूं और हाफ इंच का यह मैं काट लेती हूं इसी तरह क्योंकि यह मुझे इतना बड़ा नहीं चाहिए यह टू हैंड़ हाफ ही आ रहा है तो थोड़ा सांब यह यह टू एंड़ हाफ इंच का मैंने लेकर उसी तरह मैं इसको कट करती हूं और मैं इसको यहां से ऐसे रोल करती हूं यह मैंने तक्रीमन 60 टाइम इसको कर लिया है उसी तरह मैं धगा लूँगी और इसको टाई करके यह एफ़ा कि दर लिचाती ले जाते हैं और तो पकर के यहां से यह कटके वारा गया और यह छोटा छोटे वाला पंपं रेडी हो गया इनको भी हम इसी के साथ ही आड़ कर लेती हैं क्योंकर यह यह करने के बाद हम इसकी थोड़ी सी शेव दे देते हैं है फाइनल शेव हम इसको जोड़ के देते हैं यह छोटा सा है यह वाला मेरे पास तोड़ा सा ही है यह मैं उसमें एड कर लोगी दागा इसको करने के बाद यह जहां नॉट है न यहां की हुई थी हमने मैं इसको यहां से इसको ऐसे करके जो जॉइंड कर देती हूँ यह किया फिर मैं इसको लेके फिर कस दूँगी दो तीन दफ़ा मैं ऐसे करती हूँ इसको फिर मैं यहां से लेके यह और ऐसे यह जोड़ जाएगा यह जोड़ गया ठीक है करने के बाद इसको मैं अच्छी तरह नॉट करने के बाद इसको और मैं इसकी शेप दे देती हूँ और इसी तरह मैं दूसरी साइड का पॉम्पॉम भी बना लूँगी सैटिस्फाइड नहीं हूँ तो एक दफा मैं और इसको उनको ऐसे करकर के नॉट करकर के चले अब यह मेरा पॉम्पम जड़ गया और आम इसकी में शेप दे देती हूँ और इसी तरह मैं दूसरा बना के भी लगा लूँगी इसको आप अमीद करती हूँ आपको यह टोपी लाइक होगी और आप अपने बच्चों के लिए जरूर ट्राई करें यह काफी होगा यह देखें बिक पॉम्पम यह बिक और यह एक स्मॉल दूसरा भी मैं इसी तरह बना लूँगी अब अजाज़त दें फिर किसी और प्रोजेक्ट के साथ हाज़र होंगी अल्ला हाफिज